नमस्कार दोस्तों, Atal Anusandhan Academy YouTube channel से मैं अवनीश शुक्ला आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, सुबह की इस वीडियो में प्रतियोगी जीवन से संबंधित विभिन्न महत्वपूर्ण सूचनाओं को लेकर के आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। तो आइए देखते हैं ऐसी कौन-कौन सी महत्वपूर्ण सूचनाएँ हैं। दोस्तों, सूचनाओं को विस्तार में शुरू करने से पहले एक महत्वपूर्ण बात, यदि आपने अभी तक हमारे channel Atal Anusandhan Academy YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी लोग सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। अब सूचनाओं पर विस्तार से नजर डालते हैं तो पहली सूचना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से है। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक प्रेस विज्ञप्ति है जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा दिनांक 10 दिसंबर 2020 को जारी की गई है। यहाँ पर आप देख रहे हैं आयोग के विज्ञापन संख्या एक बटे दो हज़ार पंद्रह सोलह के अंतर्गत राजकीय इंटर कॉलेज पुरुष शाखा के प्रवक्ता भूगोल, जीव विज्ञान, नागरिक शास्त्र, समाजशास्त्र, रसायन विज्ञान, अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू, भौतिक शास्त्र तथा गणित का साक्षात्कार दिनांक 21, 22 और 23 दिसंबर 2020 को नियत किया गया है। विस्तृत विज्ञप्ति आयोग की वेबसाइट U P P S C dot U P dot N I C dot in पर उपलब्ध है। और ओम प्रकाश मिश्र संयुक्त सचिव। तो दोस्तों, जिन छात्रों का साक्षात्कार हो तो वेबसाइट पर जाकर के देख सकते हैं, इसका पूरा विस्तृत रूप से विज्ञापन दिया हुआ है। इसके बाद अगली खबर है, बीएड की फीस जमा करने का मौका कल तक। उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा बीएड 2020-22 की काउंसलिंग में सीट पाने वाले अभ्यर्थियों को अब 14 नवंबर तक फीस जमा करने का मौका मिलेगा। शनिवार और रविवार को अवकाश होने की वजह से यह मौका दिया गया है। इसके साथ ही 16 दिसंबर से शुरू होने वाली पूल काउंसलिंग की तारीख अब 17 दिसंबर को कर दी गई है। यहाँ पर आप देख रहे हैं जो पूल काउंसलिंग होनी है उसकी तारीख 17 दिसंबर कर दी गई है। बीएड की राज्य प्रवेश समन्वयक प्रोफेसर अमिता वाजपेयी ने बताया कि ऑनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया के अंतर्गत फेज फर्स्ट से फेज फोर तक जिन अभ्यर्थियों को सीट का आवंटन किया गया है उन्हें अब 14 दिसंबर शाम 6 बजे तक फीस जमा करने का मौका दिया जाएगा। इसके बाद बची हुई सीटों का ब्यौरा निकाल लिया जाएगा। इन पर दाखिले के लिए 17 दिसंबर से पूल काउंसलिंग होगी। इसमें शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों को ऑनलाइन पंजीकरण कराना होगा। तो दोस्तों, जिन छात्रों ने बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा का फॉर्म अप्लाई ना किया रहा हो उन छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो भी सीटें बाद में बचेंगी उनके लिए पूल काउंसलिंग की जाएगी, मतलब डायरेक्ट कॉलेजों को प्रवेश लेने का मौका दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, त्रुटि संशोधन वाले अभ्यर्थियों को सोमवार को मिलेगा नियुक्ति पत्र। उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में जिले मतलब प्रयागराज में आवेदन करने वाले अस्सी अभ्यर्थियों को शनिवार को नियुक्ति पत्र नहीं मिल सका। बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय में सभी 80 अभ्यर्थी गलती सुधारने के लिए प्रत्यावेदन किया है। इसके प्रत्यावेदन पर शुक्रवार को विचार के बाद जिला चयन समिति यह निर्णय नहीं ले सकी कि किस अभ्यर्थी को नियुक्ति पत्र दे दिया जाए। ऐसे में बीएसए की ओर से तय तिथि पर नियुक्ति पत्र जारी नहीं किया जा सका।
पता चला है कि कुल 80 अभ्यर्थियों में से 15 से 20 अभ्यर्थियों का नियुक्ति पत्र रोका जा रहा है। नियुक्ति पत्र नहीं मिलने पर शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने जिला अधिकारी कार्यालय पहुंचकर नियुक्ति पत्र दिए जाने की मांग की है। जिलाधिकारी कार्यालय पहुँचे अभ्यर्थियों को आश्वस्त किया गया है कि उन्हें सोमवार को नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। तो दोस्तों सभी छात्रों के लिए खुशखबरी है कि पहले क्या था कि जिन छात्रों के फॉर्म में आवेदन में विसंगति थी, उन छात्रों को सीधे सीधे भर्ती से बाहर कर दिया गया था। किंतु धीरे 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 सभी प्रकार के अभ्यर्थियों को, जिनको की विसंगति के कारण बाहर किया गया था, सभी को नियुक्तियाँ दी जा रही हैं। एक छात्रों के लिए ये एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। और जिन छात्रों का चयन उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में नहीं हो पाया है, उन छात्रों को, उन शिक्षा मित्र भाइयों को घबराने की बात नहीं है। इक्यावन हज़ार भर्ती का पिटारा उत्तर प्रदेश में फिर से खुलने जा रहा है और ये वैकेंसी आपको अप्रैल तक देखने को मिल सकती है। जैसा कि आप जानते हैं कि टीटी 2021 की जो परीक्षा है, वो उसका आवेदन जनवरी या फिर फरवरी में मांगे जाएँगे और उसकी परीक्षा मार्च में करा ली जाएगी। और जैसे ही टेट की परीक्षा करा ली जाएगी, वैसे ही शिक्षक भर्ती इक्यावन हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन शुरू कर दिए जाएँगे। तो दोस्तों, ये आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। और वहीं चौबीस हज़ार पदों के लिए जूनियर हाई स्कूल में भर्ती आ रही है, तो आप अपनी तैयारी जारी रखें, वैकेंसी बहुत आएगी और नौकरी के बहुत सारे अवसर मिलने वाले हैं। इसके बाद अगली खबर है, राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा आज। विभिन्न विभागों में सहायक अभियंता के छह सौ बानवे पदों पर भर्ती के लिए सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2019 का आयोजन रविवार को किया जाएगा। इस परीक्षा के लिए एक लाख सैंतीस हजार छह सौ छियासी अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। परीक्षा पाँच जिलों में आयोजित की जाएगी। इसके लिए प्रयागराज में अस्सी, आगरा में इकसठ, गाजियाबाद में इकहत्तर, गोरखपुर में तीस, लखनऊ में छप्पन केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षा दो पालियों में सुबह नौ से साढ़े ग्यारह बजे और दोपहर दो से शाम साढ़े चार बजे के बीच में होगी। अगली खबर है, पीएचडी में दाखिले को करना होगा नए साल का इंतजार। यहाँ पर आप देख रहे हैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय की खबर है। पीएचडी में प्रवेश के लिए 23 दिसंबर को क्रेट कराने की तैयारी थी, किन्हीं कारणों से ऐसा संभव नहीं हो सका है। अब जनवरी के पहले सप्ताह में ही परीक्षा कराई जा सकेगी, जल्द ही इसकी सूचना जारी कर दी जाएगी। जय डॉक्टर जया कपूर, जनसंपर्क अधिकारी, इलाहाबाद विश्वविद्यालय। इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय की संयुक्त शोध प्रवेश परीक्षा क्रेट 2020 के तहत पीएचडी में प्रवेश के लिए अभ्यर्थियों को फिलहाल नए साल का इंतजार करना होगा। उम्मीद है कि जनवरी के पहले सप्ताह में प्रयागराज के तेरह केंद्रों पर ऑफलाइन मोड में प्रवेश परीक्षा होगी। प्रवेश प्रकोष्ठ ने भी तैयारी शुरू कर दी है। हालाँकि इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन की लापरवाही के चलते काफी देर भी हुई है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय समेत संगठक कॉलेजों में विभिन्न विषयों में पीएचडी के लिए विश्वविद्यालय प्रशासन ने 28 जुलाई से आवेदन मांगे थे। आवेदन की अंतिम तिथि 5 सितंबर तक तय की गई थी। कुल छह सौ चौंतीस सीटों में एक सौ बहत्तर इलाहाबाद विश्वविद्यालय और बाकी सीटों पर कॉलेज में प्रवेश दिया जाएगा। 5 सितंबर तक कुल दस हज़ार तेरह अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया था और छह हज़ार पाँच सौ इकसठ ने अंतिम तौर पर आवेदन फॉर्म सबमिट किया था। इसके बाद जनवरी के पहले हफ़्ते में क्रेडिट संभावित। यहाँ पर आप देख रहे हैं, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में शोध प्रवेश परीक्षा के लिए सितंबर में पूरी हो चुकी है। आवेदन प्रक्रिया। इलाहाबाद विश्वविद्यालय एवं संगठन महा, संगठक महाविद्यालयों में पीएचडी में प्रवेश के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा जनवरी के पहले सप्ताह में संभावित है। तो आप सभी से छात्रों से आग्रह है, जो भी छात्र इलाहाबाद विश्वविद्यालय से पीएचडी की उपाधि लेना चाहते हैं, वो छात्र अपनी तैयारी जारी रखें। जनवरी के पहले सप्ताह में परीक्षा कराई जा सकती है। इसके बाद अगली खबर है, स्कूल कॉलेजों में मास्क पहनने की निगरानी होगी। हाई कोर्ट का सभी जिला प्रशासन को आदेश, कार्रवाई रिपोर्ट तलब। पी डी ए को सार्वजनिक व नगर निगम भूमि पर बने पूजा स्थल हटाने होंगे। लखनऊ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध, मेरठ में बढ़ाई जाएगी ट्रैकिंग। यहाँ पर आप देख रहे हैं, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सभी जिला प्रशासन को बिना भेदभाव सरकारी व प्राइवेट स्कूल कॉलेजों का नियमित परीक्षण करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने कहा है कि युवा पीढ़ी कोविड गाइडलाइन का पालन करे, सभी मास्क पहने, इसकी कड़ी निगरानी की जाए। कोर्ट ने प्रयागराज विकास प्राधिकरण को सार्वजनिक व नगर निगम की जमीन पर अवैध रूप से बने पूजा स्थलों को भी हटाने का निर्देश दिया है। इस कार्य में शिथिलता की आलोचना की है और अगली तारीख पर कार्रवाई रिपोर्ट मांगी है। इसके बाद अगली खबर है, उत्तरांचल विश्वविद्यालय ऑफलाइन कक्षाएँ शुरू करने को तैयार। कोरोना के कारण लगभग नौ माह से बंद चल रहे शिक्षण संस्थानों में शिक्षण कार्य पटरी पर लाने के लिए कोशिशें जारी हैं। कॉलेजों व विश्वविद्यालयों के स्तर पर इसके लिए व्यापक तैयारियाँ की जा रही हैं। इसी कड़ी में उत्तरांचल विश्वविद्यालय सरकार की एसओपी जारी होने का इंतजार कर रहा है। इसके बाद अगली खबर है, शिक्षा नीति को लागू करने के लिए कार्यबल का किया जा रहा है गठन। केंद्र सरकार द्वारा तैयार राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने के लिए विभिन्न शिक्षण संस्थानों, राज्य सरकारों, केंद्र शासित प्रदेशों के स्तर पर कार्यबल का गठन किया जा रहा है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने शिक्षण संस्थानों की इस पहल का स्वागत किया है। शिक्षा नीति को लागू करने के लिए केंद्रीय विश्वविद्यालयों के स्तर पर भी एक कार्यबल का गठन किया जा रहा है। इस कार्यबल का गठन अपने अंतिम चरण में है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, पंद्रह के बाद प्रैक्टिकल के लिए स्कूल बुलाए जा सकते हैं छात्र। ये दिल्ली की खबर है। और कोरोना संक्रमण की स्थिति काबू में रही तो राज्यों की सहमति से दसवीं और बारहवीं के छात्रों को पंद्रह दिसंबर के बाद प्रैक्टिकल से जुड़े कार्यों के लिए बुलाया जा सकता है। फिलहाल केंद्रीय केंद्रीय विद्यालय संगठन ने इसे लेकर एक योजना बनाई है। इसके तहत छात्रों को छोटे-छोटे ग्रुपों में बुलाया जाएगा। इस दौरान उनसे पूरे समय प्रैक्टिकल कार्य ही कराए जाएँगे। केंद्रीय विश्वविद्यालय, केंद्रीय विद्यालय संगठन ने यह सक्रियता तब दिखाई है जब बोर्ड परीक्षाएँ नजदीक आ गई हैं और अब तक छात्रों के प्रैक्टिकल नहीं कराया गया। इसके बाद अगली खबर है, इस माह निदेशालय भेजी जाएंगी एलटी ग्रेड हिंदी की फाइलें। एक माह पहले पूरा हो चुका है चुका है चयनित अभ्यर्थियों का अभिलेख सत्यापन। 1433 पदों पर भर्ती के लिए ढाई साल पहले आयोजित की गई थी परीक्षा। तो दोस्तों यहाँ पर आप जान रहे हैं कि एलटी ग्रेड भर्ती की जो प्रक्रिया है ये बहुत विवादित है और बहुत ही प्रतीक्षित है। तो इसके संबंध में यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक माह पहले पूरा हो चुका है चयनित अभ्यर्थियों का अभिलेख सत्यापन। अब निदेशालय फाइल भेज दी जाएंगी और 1433 अभ्यर्थियों को नियुक्ति दे दी जाएगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के तहत हिंदी के चयनित अभ्यर्थियों की फाइलें इस माह माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को भेज देगा। हालांकि फाइलें पहले से ही निदेशालय को मिल जानी चाहिए थे, लेकिन अर्हता के विवाद और अन्य कारणों से फाइलें आयोग में ही अटकी रह गई। आयोग के अफसरों का कहना है कि दिसंबर के अंत तक फाइलें निदेशालय को भेजे जाने की तैयारी है। इसके बाद ही निदेशालय स्तर से चयनित अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटित होंगे और नियुक्ति पत्र मिलेंगे। तो दोस्तों ये हिंदी विषय के अभ्यर्थियों की को नियुक्ति मिलने के बाद बचा रहेगा सोशल साइंस का मामला, और सोशल साइंस के अभ्यर्थियों को भी लास्ट दिसंबर तक फाइलें इनकी जो है निदेशालय भेजी जा सकती हैं और इस प्रकार से एलटी ग्रेड भर्ती प्रक्रिया का समापन हो जाएगा। और नई एलटी ग्रेड भर्ती प्रक्रिया की यदि बात करें तो जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में 8000 नए पदों के लिए विज्ञापन जारी किया जाएगा और ये विज्ञापन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा ही जारी किया जाएगा। कुछ छात्र पूछ रहे थे क्या सर ये नए आयोग द्वारा जारी किया जाएगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि नया आयोग अब इस साल अस्तित्व में 2021 में भी अस्तित्व में नहीं आ पाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि चुनाव लगा हुआ है विधानसभा का 2022 में, और इसके साथ ही साथ सरकार को जवाब भी देना है और सरकार बहुत ही जल्दीबाजी में है, बहुत ही तेजी से भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ रही है। तो यदि नया आयोग आता है तो भर्ती प्रक्रियाओं में शिथिलता आना लाजमी होगा। इस कारण से नया आयोग अभी अस्तित्व में नहीं आएगा और ये 8000 पदों के लिए जो एलटी ग्रेड की नई भर्ती प्रक्रिया होगी ये उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा ही कराई जाएगी। इसके बाद अगली खबर है, यहाँ पर आप देख रहे हैं कमांडेंट असिस्टेंट कमांडेंट बनने का सुनहरा अवसर भारतीय कोस्ट गार्ड से। यहाँ पर जो है पदों की संख्या 25 है और आयु 1 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से 30 वर्ष 2000 के बीच में जन्म हो यहाँ पर दिया गया है। और जो भी छात्र आवेदन करना चाहते हैं आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 27 दिसंबर 2020 तक दी गई है। इसके बाद श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी गुरुग्राम से 34 पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और इसके बाद अप्रेंटिस के लिए तुरंत अप्लाई करें। यहाँ पर आप देख रहे हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा 436 पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और अंतिम तिथि 19 दिसंबर 2020 है। जो भी छात्र आवेदन करना चाहते हैं आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत सा धन्यवाद। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए व अधिक से अधिक लोगों के बीच में शेयर करिए। धन्यवाद।